चलिए एक और बड़ी खबर का रुख करेंगे नाराइनपूर से इस वक्त मिल रहे हैं पुलिस की सर्चिंग पाचे पर नकसलियों ने आईईजी ब्लास्ट किया है आईईजी ब्लास्ट में एक जवान की खायल होने की जानकारी मिल रही है गायल जवान को नाराइनपूर इलाज के लिए लाया जा रहा है कोहका मेटा और इरक भट्टी के बीच की ये पूरी खटना बताई जाती है एस्पी मोहित गर्ग ने इसकी अथिकारी पुष्टी कर दी है बड़ी खबर आपको इस वक्त बता रहे हैं नाराइनपूर से नकसलियों ने सर्चिंग टीम पर आईईजी ब्लास्ट किया है जिसमें एक जवान के घायल होने की जानकारी इस वक्त मिल वही है घायल को नाराइनपूर के अस्पताल में लाया जा रहा है बड़ी खबर आपको इस वक्त बता रहे है बिंदेश पात्रों जोड़ें जाता जानकारी के साथ बिंदेश कितने देर पहले यह ब्लास्ट हुआ है और घायल जवान के से थी क्या पता ही जाती है जी मैं आपको बदान साओंगे आज सुबा दस बजे ओकमेटा में आईटी ब्लास्ट हुआब नक्सलियों ने पैरेट से घार बना के पुलिस के सचिंग पार्टी पर आतमरती हमला के लिए एक आईटी ब्लास्ट की है जिसमें एक जवान खायल हुआ है चलिए बहुत शुक्री आपका चान कारिक लिए